आज हम हिस्ट्री का chapter third the age of industrialization का जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है factories come up in India. Last video में हमने अब तक डिस्कस किया इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो एरा था वो सबसे पहले यूरोपियन कंट्रीज में स्टार्ट हुआ था, स्पेशली इन यूके। उसके बाद यूके की वर्कर्स की जो लाइफ, उनका जो स्टेटस, उनका जो सिचुएशन, इन सारी चीजों को हमने ब्रीफली डिस्कस किया था। इसके बाद अब हम इंडिया का स्टेटस देखेंगे कि इंडिया में सबसे पहले फैक्ट्री जो थी वो कहाँ पर आई, कब आई और किस प्लेस में सबसे पहले वो सेटअप हुई थी। तो यहाँ पर कुछ बातें हमें सिर्फ लर्न करनी है, क्योंकि ये चीज समझने की नहीं है। आपकी एनसीईआरटी में भी एक पूरा पैराग्राफ दे रखा है जिसमें ये बता रखा है कि फैक्ट्रीज जो थी वो इंडिया में लगातार जो है वो नाइनटीन्थ सेंचुरी में सेटअप होने लगी थी, जिसमें सबसे पहले कॉटन मिल थी जो 1854 में बॉम्बे में सेटअप हुई थी। जूट मिल 1855 में बंगाल में सेटअप हुई। एल्गिन मिल जो थी वो 1860s यानी 1860s के डिकेड में कानपुर में सेटअप हुई थी। फिर वापस से एक कॉटन मिल 1861 में अहमदाबाद में सेटअप हुई थी और last spinning and weaving mill जो थी वो 1874 में मद्रास में सेटअप हुई थी। तो ये सारी चीज आपको लर्न करनी है, इनको देखना है, इनको टेबल के थ्रू लर्न करना है। लेकिन स्पेशली जो एग्जाम में ज्यादातर एग्जामिनर जो पूछते हैं वो एक तो, एक तो सिर्फ जिस इंडस्ट्री के बारे में वो वन मार्क में पूछेंगे वो एक तो है कॉटन और दूसरी है जूट। ठीक है, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है ये कॉटन मिल जो थी फर्स्ट टाइम हमारी इंडिया में 1854 में बॉम्बे में सेटअप हुई थी, जबकि जूट मिल जो थी वो अगले ही साल यानी 1855 में बंगाल में सेटअप हुई थी। तो ये दो चीज आपको लर्न अच्छे से करनी है। इसके बाद हम देखते हैं कि फैक्ट्रीज तो सेटअप हुई, अलग-अलग तरीके की फैक्ट्रीज अलग-अलग प्लेस में सेटअप की गई, लेकिन वो कौन-कौन से पर्सन थे जिन्होंने कि इन फैक्ट्रीज को सेटअप करने में अपना कंट्रीब्यूशन दिया था। तो यहाँ पर हमें जिस तरह से हमने मिल्स को हम लर्न करेंगे उसी तरह से हमें कुछ नाम लर्न करने हैं, वो एंटरप्रेनर, वो इंडस्ट्रियलिस्ट जिन्होंने की फैक्ट्रीज को सेटअप किया था। यहाँ पर हमें चार नाम अच्छे से लर्न करने हैं, अच्छे से सुनना। फर्स्ट है द्वारका नाथ Tagore फ्रॉम बंगाल।
Second, Petit and Tata from Bombay, Seth Hukumchand from Calcutta and last GD Birla from Rajasthan. तो आपको ध्यान रखना है, जो Tagore, Tata Birla, Hukumchand, ये चारों जो इतने बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, इन्होंने सबसे पहले फैक्ट्री को इंडिया में सेटअप करने का एक अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाई। ये सारे के सारे कौन कौन से प्लेस से रिलेटेड थे, ये आपको लर्न करना है। इसमें मेन आपको Tata Birla का नाम बहुत ज्यादा आता है, तो टाटा जो थे वो बॉम्बे से बिलोंग करते थे, जबकि जो बिरला थे वो राजस्थान से बिलोंग करते थे। तो ये तो हुई हमारी एक लर्निंग वाला प्रोसेस कि फैक्ट्री जो है वो कहाँ कहाँ पर लगी, कौन कौन से ईयर में लगी थी। इसके बाद हमने उस समय के अर्ली जो एंटरप्रेन्योर थे यानी जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनके बारे में देखा। अब बात ये आती है कि ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे इन्होंने किस तरह से काम करना शुरू किया। काम करना शुरू किया, इसका मतलब ये है कि अभी जो हमने नाम लिए थे Tagore, टाटा, Hukumchand और बिरला, ये किस तरह की ट्रेडिंग करते थे, इंटरनल या एक्सटर्नल। अगर हम इंटरनल की बात करें तो इंटरनल का मतलब है विद इन कंट्री, और अगर हम एक्सटर्नल की बात करें तो इसका मतलब है इंडिया से बाहर। तो हमने अगर अभी जो नाम लिए थे ये सारे के सारे जो बोलते हैं external trade से बिलोंग करते थे। External trade में पैसा ज्यादा होता था, किस तरह से पैसा इन्होंने अर्न किया, ये सारी चीज आपको लर्न करनी है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि इंडिया में दो तरह के ट्रेड होते थे, एक तो था इंटरनल, इंटरनल और दूसरा था एक्सटर्नल। ओके, इंटरनल में जो लोग बाहर जाकर ट्रेडिंग करने के रिस्क से बचना चाहते थे, जो नहीं चाहते थे हम बाहर ट्रेडिंग करें, वो लोग विद इन इंडिया ही रहते थे, उन्हें बोलते थे इंटरनल ट्रेडर्स। तो ये लोग क्या करते थे, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गुड्स को ले जाना, सर्विस को प्रोवाइड करना, कमोडिटीज देना, फिनेंस करना, फंड्स को कलेक्ट करना, मनी को इधर से इधर मीन्स उन्हें पास करना, ये सारा काम internal trading के अंडर में आ रहा था। और जो एक्सटर्नल था, एक्सटर्नल में मेन हम जिस चीज को यहाँ पर लर्न करते हैं वो है ओपियम।
एक्चुअली में ओपियम का जो ट्रेडिंग थी, यही ट्रेडिंग पहले इन चारों ने यानी Tagore, टाटा, Hukumchand और बिरला ने की थी, जिससे कि इनके पास में पैसा आया और पैसा आने के बाद इन्होंने बड़ी बड़ी Factories को सेटअप किया था। तो यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि external trade में जो ओपियम का काम होता था, यानी ओपियम को बंगाल में ग्रो ब्रिटिश गवर्नमेंट करवाती थी और उसके बाद इस ओपियम को चाइना लेकर जाने का काम किनका होता था, हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट का। उसके बाद वो पैसा कलेक्ट करके उस पैसे को यूके गवर्नमेंट को देती थी और यूके गवर्नमेंट ये सारा काम करने की उन्हें क्या देते थे, कीमत देते थे, यानी पैसा देते थे। इस तरह से उन्होंने पैसा कलेक्ट किया। पैसा कलेक्ट करने के बाद फाइनली उन्होंने Factories को सेटअप किया कि इन्होंने जो लोग ज्यादा पैसा कमा रहे थे उन्होंने बड़ी-बड़ी Factories को करा और जो पैसा कम कमा रहे थे उन्होंने internal trade शुरू किया। तो इस तरह से आपको देखना है। तो इस तरह से हमने देखा कि इंटरनल और external trade जो है वो लगातार चल रहे थे। तो यहाँ पर हमें ये बात ध्यान देनी है कि internal trade और external trade इन दोनों को कौन सी एजेंसी कंट्रोल कर रही थी, ठीक है। तो ये इंटरनल और एक्सटर्नल इन दोनों को कंट्रोल करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कुछ एजेंसी को सेटअप किया था। यहाँ पर आपको एजेंसीज के नाम लर्न करने हैं, जिसमें फर्स्ट था बर्ड हिगलर्स, राइट। सेकंड हम बात करेंगे Anderewyule, Anderewyule. थर्ड हम बात करेंगे Jardinesainner. तो यहाँ पर आप लर्न करने के लिए सिंपल तरीके से लिख सकते हो हिगलर्स, यूल और स्किनर। ये तीन एजेंसी थी जो ब्रिटिश East India कंपनी ने हमारी इंडिया के इंटरनल और external trade को कंट्रोल करने के लिए सेटअप की थी। बहुत सिंपल सी बात है। External trade यानी जो ओपियम के थ्रू कुछ लोगों ने बहुत ज्यादा पैसा इकट्ठा किया था, उन्होंने बड़ी-बड़ी Factories को सेटअप किया, लेकिन जिन्होंने external trade को मतलब प्रमोट नहीं करा या इसमें इंटरेस्ट नहीं लिया और वो सिर्फ internal trade ही करते थे, तो उनके पास में कैपिटल की कमी थी, इसलिए वो बड़ी-बड़ी Factories को सेटअप नहीं कर पाए। तो यहाँ पर ये बात क्लियर हो गई है। तो अब हम आगे चलते हैं। अब हम बात करेंगे एजेंसीज की। ये जो एजेंसीज थी इनकी मोनोपोली चलती थी किसके ऊपर, Factories के ऊपर। Factories में जो भी मजदूर या जो भी वीवर्स या जो भी वर्कर्स काम करते थे वो इंडिया के ही थे, लैंड इंडिया की थी, रिसोर्स इंडिया के थे, लेकिन मोनोपोली किसकी चल रही थी, इन एजेंसी की।
जिन्होंने इन फैक्ट्रीज को सेटअप किया था वो भी डिसीजन नहीं ले सकते थे। सारे डिसीजन लेने का जो राइट था वो किनको था? इन एजेंसी को। जो भी फिनेंस सिस्टम हुआ करता था, जो भी कैपिटल वर्कर्स को दिया जाता था या उनके वेजेस जो फिक्स किए जाते थे, ये सारा काम कौन करता था? ये एजेंसी। इवन इन एजेंसी की जब मीटिंग होती थी मैनेजमेंट चैम्बर में, जब भी इंडस्ट्रीज के कुछ डिसीजन लेने के लिए रेगुलरली जो मीटिंग की जाती थी, उस मीटिंग में भी उन जो फैक्ट्रीज को सेटअप करने वाले इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनको भी एंट्री मना थी, मींस उनको भी बुलाया नहीं जाता था। तो इसका मतलब है जो हमारी इंडिया की फैक्ट्री थी उस पर मेन कंट्रोल किसका था? इन तीन एजेंसी का था। और इन्हीं एजेंसी के through British East India Company लगातार हमें टॉर्चर करती थी और हमें एक्सप्लॉइट कर रही थी, राइट। अब हम आगे चलते हैं। इन फैक्ट्रीज में काम करने के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होगी? वो थे वर्कर्स। अब ये वर्कर्स कहां पर आते थे? ये वर्कर्स आते थे विलेजेस से। अगर फैक्ट्री बॉम्बे में लगी हुई है तो बॉम्बे के आसपास जितने भी विलेजेस होते थे वहीं से वर्कर्स अपने आप जब भी उन्हें पता चलता था कि जॉब की रिक्वायरमेंट है तो वो वहां पर आ जाते थे। तो इस तरह से आसपास के विलेजेस जो थे वो वर्कर्स की रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया करते थे। ये तो हुई एक बहुत सिंपल बात, लेकिन बात ये है कि जब एक जॉब की रिक्वायरमेंट होती थी और आ जाते थे हजारों और लाखों में, तो उस समय उनको मैनेज करने का काम क्या फैक्ट्री का ऑनर करता था या ये एजेंसी करती थी? तो ये चीज आपको अच्छे से लर्न करके देखनी है कि विलेजेस से आने वाले जो वर्कर्स थे, इन वर्कर्स को कंट्रोल और मैनेज करने का काम कौन करता था? वो था jobber. ठीक है, jobber पोस्ट का नाम है, पर्सन का नाम नहीं है। कोई भी पर्सन जो फैक्ट्री का बहुत पुराना ओल्ड होता था, ट्रस्टी होता था और एक्सपीरियंस होल्डर होता था, ऐसे पर्सन को फैक्ट्री का ऑनर जो था वो jobber की पोस्ट दे देता था। तो फैक्ट्री के ऑनर कौन थे? या तो Tata Birla, Hukumchand या फिर द्वारकानाथ Tagore. तो ये लोग विलेजेस से आने वाले वर्कर्स को मैनेज नहीं कर पाते थे क्योंकि उनके पास में इतना टाइम नहीं था, और यही काम ये तीन एजेंसी भी नहीं करती थी। उन्हें तो सिर्फ प्रोडक्शन चाहिए था, उन्हें ये मतलब नहीं था कि आप कितने वर्कर से करवा रहे हो, वो वर्कर्स कहां से आ रहे हैं, आप कितना वेजेस दे रहे हो, तो इस बात का इन्हें भी कोई मतलब नहीं था। तो वर्कर्स को मैनेज करने के लिए फैक्ट्री के ऑनर ने एक पोस्ट को इंट्रोड्यूस करा जिसका नाम था jobber.
अब जॉबर क्या करता था, ये चीज आपको ध्यान करनी है। ये है कुछ फीचर्स जॉबर की। पहली फीचर्स ये है कि ये जॉबर जो था ये ओल्ड पर्सन हुआ करता था, एक्सपीरियंस होल्डर था और ट्रस्टी था, यानी विश्वास पात्र था, लॉयल था। किसके लिए? ऑनर के लिए। और जो ऑनर थे वो उन्हें लगता था कि हाँ ये हमारा सारे वर्कर्स को अच्छे से संभाल सकता है, तो वो उसी पर्सन को क्या बनाते थे? जॉबर बनाते थे। सेकंड चीज आती है हेल्प। ये लगातार वर्कर्स की हेल्प करने के लिए तैयार रहता था। It means workers को सेटल्ड uh, करना, अगर उनके पास में घर नहीं है तो घर को मैनेज करना, वेजेस को रेगुलरली बेस पर अच्छे से देना, अगर कोई डिस्प्यूट हो जाए तो उसको भी सॉर्ट आउट करने का काम जॉबर करता था। इसके बाद थर्ड चीज आती है, ये है एंश्योर्ड जॉब। जॉबर जो थे वो पास के विलेजेस में जाते रहते थे, वहाँ देखते थे कि कौन सा पर्सन जो है वो टैलेंटेड है, जिसको काम मतलब ये ले सकते हैं, कम वेजेस पर कौन काम करने को तैयार है। ये सारी बातें देखने के बाद जॉबर उनको ऑफर करता था अपने फैक्ट्री में जॉब के लिए। तो जब वो पर्सन माइग्रेट होकर वापस अर्बन एरिया में आता था तो जॉबर उसे इंश्योर करता था कि हाँ आपको जॉब मिल जाएगी और आप यहाँ पर आ जाओ। तो इस तरह से उसके, उसका मतलब जिस तरह से वो इंश्योर करता था, उसी के बाद कोई भी आदमी अपने विलेज का घर छोड़कर शहर में आने को तैयार होता था। नेक्स्ट आएगी वो है पावर। इन सारे काम को करने के लिए मेनली पावर की बहुत जरूरत है, राइट्स की जरूरत है, अथॉरिटी की जरूरत है। वर्कर्स को कितना वेजेस देना है, कोई वर्कर सही काम नहीं करना है उसको वार्निंग लेटर देना है, किसी वर्कर का काम बिल्कुल सही नहीं है तो उसको बाहर निकालना है। ये सारा काम जॉबर करता था। तो इन काम को करने के लिए उसे पावर, राइट्स या अथॉरिटी की जरूरत थी और ये सारी चीजें कौन उसे प्रोवाइड करता था? फैक्ट्री का ऑनर। तो यहाँ पर जॉबर जो था वो पावर और राइट को एंजॉय करता था। और लास्ट इसकी फीचर्स आएगी वो है गिफ्ट्स एंड मनी। बहुत सिंपल सी बात है, जब ये पोस्ट स्टार्ट हुई होगी बड़ी रिस्पेक्टेड हुआ होगा, सब लोगों ने सोचा होगा जॉबर जो है वो लगातार हमें जॉब को मतलब देगा, अगर वो हमें जॉब को इंश्योर कर रहा है तो इसका मतलब है हमारे पास में टैलेंट है, इसीलिए तो वो हमें जॉब को ऑफर दे रहा है। लेकिन ये वाला काम पहले तो बहुत सही चलता रहा, लेकिन लास्ट में आते आते जो भी पर्सन जॉबर बनता था उसके अंदर अपने आप एक अलग सा एटीट्यूड आ जाता था। वो हर बात को सुनने के लिए तैयार नहीं होता था, हर एक से वो मिलना पसंद नहीं करता था और हर एक पर्सन उससे मिल भी नहीं पाते थे।
और जॉबर जो था वो इनडायरेक्टली किसी भी जॉब को देने के लिए गिफ्ट और मनी की लगातार डिमांड करने लगा था। तो इसका मतलब है जॉबर जो थे वो आने वाले टाइम पर बड़े ही करप्ट हो गए थे, यानी एक भ्रष्ट हो गए थे। तो ये है जॉबर की फीचर्स। तो यहाँ हमने इस वीडियो में कुछ बातों को क्लियर करा है। मेनली बात आपकी लर्निंग की है, तो इस टॉपिक को आप जितना अच्छा लर्न कर सकते हो उतना बेस्ट है। हमने यहाँ पर देखा कि इंडिया में जो फैक्ट्री सेटअप हुई थी वो कौन-कौन सी थी। इसमें हमने कॉटन जूट को तो विद ईयर देख लिया है। कॉटन की फैक्ट्री बॉम्बे में और जूट की बंगाल में लगी थी। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि अहमदाबाद में भी कॉटन मिल जो थी वो 1861 में लगी थी। ठीक है, तो बॉम्बे के बाद नेक्स्ट कहाँ लगी थी? अहमदाबाद में। लेकिन फर्स्ट कहाँ लगी थी वो आपको लिखना है बॉम्बे। ओके, इन फैक्ट्रीज को लगाने वाले वो एंटरप्रेनर्स कौन कौन से थे, वो इंडस्ट्रियलिस्ट कौन कौन से थे, तो आपको नाम लर्न करना है Tata Birla, Tagore और Hukumchand. इन लोगों के पास में पैसा कहाँ से आया? इन लोगों के पास में पैसा ओपियम ट्रेड से आया था। ये ओपियम ट्रेड वो कैसे करते थे? ओपियम जो था वो स्पेशली कहां पर जाता था? वो जाता था चाइना में। चाइना से पैसा कलेक्ट करके ये इंडस्ट्रियलिस्ट किसको देते थे? वो देते थे यूके को। यूके की गवर्नमेंट इस काम को करने के लिए उन्हें क्या देती थी? गिफ्ट देती थी और पैसा देती थी। इसी पैसे से उन्होंने क्या लगानी शुरू करी? Factories. लेकिन जो लोग ऐसा ओपियम का यानी external trade करने के इंटरेस्टेड नहीं थे, उन्होंने इंडिया में रहकर ही ट्रेड किया। उनके पास में इतना पैसा नहीं था कि वो Factories को सेटअप कर पाए, लेकिन वो ट्रेडिंग करते थे। अब ट्रेडिंग चाहे इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल हो, दोनों ही ट्रेड पर किसका राइट था? इन सारी एजेंसी का, जिनकी मोनोपोली चलती थी। जो ऑनर थे वो इन्हीं के कहने पर काम करते थे। लेकिन Factories के अंदर जो वर्कर्स काम करते थे उन वर्कर्स को मैनेज करने का काम ना तो ये एजेंसी करती थी और ना वो ऑनर करते थे। उसका कौन काम करता था? वो करता था जॉबर। और जॉबर की हमने अभी फीचर्स देखी है। तो इस तरह से हमने देखा इंडिया में Factories कब लगी, कैसे लगी और कौन-कौन सा टाइप था यहाँ पर ट्रेड करने का।